नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का Suman natural kitchen में स्वागत है। आज की हमारी रेसिपी है chana dal ki kadhi. देखिए, हमने चना दाल को भिगो दिया था 4 से 5 घंटे पानी में, अच्छे से फूल कर तैयार हो चुकी है ये। अभी हम इसको पीसेंगे। 5-6 पानी में अच्छे से धुल लिया है। देखिए, हमने मिर्च लिया है, लहसुन और जीरा, इसको भी हम पीस लेंगे इसी के साथ। हम बनाएंगे चना दाल की कढ़ी। देखिए, हम इसको सिल में पीस रहे हैं। आप चाहें तो मिक्सर में पीस लें, पर सिल की पीसी हुई बहुत ज़्यादा टेस्टी आती है। ये देखिए, हम पकौड़ी बनाने जा रहे हैं, जो कि हम कढ़ी में डालेंगे। जो दाल हमने पीसी थी, हमने उसी का कढ़ी पकौड़ी बनाया है। पकौड़ी को ब्राउन होने तक हम पकने देंगे। इसको चलाते हुए इसको हम पकाएंगे पलट पलट के। जब ये ब्राउन हो जाए तो हम इनको निकाल लेंगे। कढ़ी बनाने के लिए हमने जो दाल पीसी थी उसमें से हमने थोड़ा सा पकौड़ी बना लिया। बची हुई दाल में हम पानी मिलाएंगे, जिसको हम पतला करेंगे कढ़ी बनाने के लिए। जितनी कंसिस्टेंसी आपको सही लगे आप उतना पानी डालेंगे इसमें। देखिए, बिल्कुल ऐसा घोल हम इसका बनाएंगे। कढ़ी में डालने के लिए हमने दही ले लिया है। ये देखिए पकौड़ी हमारी थोड़ी ब्राउन कलर की हो गई है। थोड़ी और पक जाए तो हम इसको निकाल लेंगे। कढ़ी में डालने के लिए पकौड़ी हमारी बन चुकी है। देखिए, हमने ऐसे ही कलर में निकाला है इसको, ज़्यादा जलाना नहीं है। देखिए, बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार हुई है। ये देख सकते हैं आप बिल्कुल। तो पकौड़ी हमारी तैयार हो चुकी है। अब हम इसका आगे का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। कढ़ी बनाने के लिए हमने करी पत्ता ले लिया है, मेथी ले लिया है और हींग ले लिया है। करी पत्ता हमारे पास ताज़ा नहीं था तो हमने सुखा कर रखा था, वही ले लिया है। कढ़ाई में हमने तेल रख दिया है। हम डालेंगे इसमें मेथी। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। करी पत्ता डाल दिया हमने, हींग डाल दिए।
ये मिर्च और लहसुन का पेस्ट है जो हमने पीसा था दाल के साथ, अब हम उसको भी डाल देंगे। हाई फ्लेम पर हम इन सारे मसालों को अच्छे से पकाएंगे 2 से 3 मिनट तक लगभग। देखिए पेस्ट हमारा अच्छे से भुन गया है। हमने इसमें मसाला नहीं डाला है क्योंकि हम सिंपल कढ़ी बना रहे हैं, तो इसमें हम सिर्फ पेस्ट डाला है बस। अब हम घोल को डालेंगे जो हमने चना का दाल घोल बनाया है पानी डाल के। अब हम इसको अच्छे से मिलाते रहेंगे। हम डालेंगे इसमें हल्दी 1 चम्मच। जब इसमें उबाल आ जाएगा तो जो पकौड़ी हमने निकाल के रखी है उसको हम डाल देंगे इसमें।
दूध हटाई हम झूठ।
देखिए जो हमने दही लिया था हम उसको मिला लेंगे अच्छे से, जिसको हम कढ़ी में डालेंगे। देखिए कढ़ी में हमारे उबाल आ चुका है। अब इसमें दही और पकौड़ी दोनों डाल देंगे। हम इसको ऐसे चलाते रहेंगे। अब हम इसको ऐसे ही 5 मिनट तक चलाते रहेंगे। 5 मिनट में हमारी कढ़ी एकदम अच्छे से बनके तैयार हो जाएगी। आप देख सकते हैं कढ़ी हमारी पक चुकी है। 5 मिनट हो गए हैं लगभग कढ़ी को पकते हुए। पकौड़ी भी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें नमक डालेंगे। ध्यान रहे कि हमें नमक पहले नहीं डालना है, नमक स्वाद अनुसार हम डालेंगे। नमक हमें बाद में डालना है क्योंकि नमक पहले डालने से कढ़ी ख़राब हो जाती है, इसलिए जब कढ़ी पक जाए तब हमें उसमें नमक डालना चाहिए। तो आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो कढ़ी की तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर करिए और आप भी ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही टेस्टी बनेगी।